नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि खाली पेट कौन-कौन सी चीज़ें नहीं खानी चाहिए। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। हर चीज़ को खाने का वक्त होता है, लेकिन एक्सपर्ट कुछ चीज़ों को ख़ास तौर पर खाली पेट लेने से मना करते हैं। दरअसल इसमें वो तमाम चीज़ें आती हैं जो अम्लीय होती है। खाली पेट कुछ भी अम्लीय खाने से पेट की आंतों पर असर पड़ता है और संक्रमण का खतरा बढ़ जाता है। अब फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ कि ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो आपको खाली पेट नहीं खाना चाहिए। सोडा में उच्च मात्रा में कार्बोनेट एसिड पाया जाता है। जब यह पेट में मौजूद अम्ल के साथ मिलता है तो पेट दर्द जैसी कई परेशानियों को जन्म देता है। इसके अलावा टमाटर, कच्चे टमाटर खाने के कई फायदे होते हैं, लेकिन खाली पेट कच्चे टमाटर खाना नुकसानदायक हो सकता है। टमाटर में मौजूद अम्लीयता पेट में मौजूद उपस्थित एसिड के साथ क्रिया करके एक ऐसा जेल बनाता है जो पेट दर्द, ऐंठन जैसी समस्याओं का कारण बनता है। खाली पेट टमाटर खाने से पथरी होने का खतरा भी बढ़ जाता है। इसके अलावा दवाइयाँ, आपने अक्सर डॉक्टर को ये कहते सुना होगा कि कुछ खाने के बाद ही दवाइयाँ लेना। हमारे घरों में भी हमें यही बताया जाता है कि कोई भी दवा खाली पेट नहीं लेनी चाहिए। इसके मुख्य वजह है कि खाली पेट दवा लेने से वह पेट की सबसे अंदरूनी सतह को प्रभावित करती है और पेट में मौजूद एसिड के साथ क्रिया करके शरीर के संतुलन को डिस्टर्ब कर देती है। इसलिए डॉक्टर से पूछे बिना कभी खाली पेट दवा नहीं लेनी चाहिए। इसके अलावा कई लोगों को खाली पेट अल्कोहल लेना पसंद होता है, ऐसे में नशा जल्दी होता है, लेकिन खाली पेट अल्कोहल लेने से आंतें बुरी तरह प्रभावित होती है। इसके अलावा बात करते हैं अगले नुकसान की, जो कि है बहुत ही अधिक मात्रा में मसालेदार खाना खाना। ज़्यादातर लोगों को मसालेदार और चटपटा खाना पसंद होता है, लेकिन ऐसी चीज़ों को कभी भी खाली पेट नहीं लेना चाहिए। हमारे शरीर में प्राकृतिक रूप से कुछ एसिड मौजूद होते हैं। बहुत ही अधिक मसालेदार खाना खाने से यह एसिड और मसालों के बीच जो रासायनिक क्रिया होती है उसका आंतों पर बहुत ही बुरा असर पड़ता है। इसके अलावा कॉफ़ी, खाली पेट कॉफ़ी का सेवन करना नुकसानदायक हो सकता है। कॉफ़ी में मौजूद कैफीन पेट के लिए सही नहीं होता है। अगर आपको सुबह के समय कॉफ़ी पीने की आदत है तो आप पहले एक गिलास पानी पी लें, उसके बाद ही कॉफ़ी का सेवन करें। इसी तरह चाय का सेवन भी खाली पेट नहीं करना चाहिए। खाली पेट चाय से गैस और कब्ज़ होने की आशंका बढ़ जाती है। तो देखा फ्रेंड्स, आपने खाली पेट इन चीज़ों का सेवन करने से क्या-क्या नुकसान होता है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।
थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं अब अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।